पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट मत करना भाई। टी ट्वेंटी में पाकिस्तान की टीम ने आपको उस मैच में नाको चने चबवा दिए थे। लोगों को बहुत बुरा लगना चाहिए और लगे, कर लो जिसको जिसने गाली देनी है दे दो यार, ट्रोल कर लो। और उससे पीछे जाएं, दुबई वाला वर्ल्ड टी ट्वेंटी, वो आपको मार के चले गए थे। ओए पाकिस्तान तुम आ जाओ। पाकिस्तान टी ट्वेंटी में डेंजरस है, वनडे में हो सकता है वो इतने डेंजरस ना हो। उन्होंने आपके चार ऊपर से आउट कर दिए थे, आप तो मर गए थे उस दिन। इंडिया पाकिस्तान का मैच अल्टीमेट एनालिसिस में शायद मैटर नहीं करेगा क्योंकि वो नूरा कुश्ती। 2007 world T twenty final India versus Pakistan, आज तक के स्टूडियो में पाकिस्तान ढह गया था, पाकिस्तान खत्म हो गया था, बर्बाद हो गया था और हम लोग ओवर कॉन्फिडेंट, जीत गया इंडिया वर्ल्ड टी ट्वेंटी जीत गया, ठा ठा ठा, पता चला जी आप तो मैच हारने वाले लग रहे थे एक स्टेज पे। जब हम कुएं में गिरते हैं तो हम हाथ पैर नहीं मारते हैं, हम ना आराम से रस्सी को पकड़ के बस खड़े हो जाते हैं कि रस्सी क्या ऑटोमेटिकली तो खुद ही ऊपर चली जाएगी, नहीं जाएगी रस्सी ऊपर।
दोस्तों, जैसा कि आपने highlights में देख लिया है, न्यूजीलैंड की सी टीम से बुरी तरह हारने के बावजूद भारतीय सहाफ़ी Vikrant Gupta पाकिस्तानी टीम को कमजोर मानने के लिए तैयार नहीं है। चंद सेकंड में मुकम्मल वीडियो की तरफ भी चलते हैं। Vikrant Gupta का मजीद कहना था कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में भारतीय क्रिकेट टीम को पाकिस्तान की टीम से बचकर रहना होगा। उन्होंने माजी के मुकाबलों का हवाला देते हुए कहा है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में पाकिस्तानी टीम भारत के लिए मुश्किल पैदा कर सकती है।
और आप एक बात सुन लीजिए, पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट मत करना। ये सारे इंडिया के फैंस की बात कर रहा हूं मैं भाई। टी ट्वेंटी में पाकिस्तान की टीम ने आपको उस मैच में नाको चने चबवा दिए थे। विराट के वो लास्ट तीन ओवर जो थे वो आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेल गए, अनबिलीवेबल क्रिकेट खेल गए। तीन ओवर नीचे तो उन्होंने लगा दिया था आपको। फिर उससे बैक काउंट कीजिए, उससे ठीक पहले वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया से ठीक पहले एशिया कप में इनके दो मुकाबले हुए थे,
एक वो जीते और जो हम जीते वो लास्ट में फंसा था,
तो हम जीते पहला लास्ट में, फिर वो लास्ट में जीत गए, हम फाइनल नहीं खेले थे।
लास्ट ओवर हार्दिक।
सो पॉइंट is, और उससे पीछे जाएं, दुबई वाला वर्ल्ड टी ट्वेंटी, वो आपको मार के चले गए थे। आ, शायद ये हमारा कल्चर ऐसा बन गया है कि हिम्मत कैसे हो गई इसके बारे में, हिम्मत कैसे हो गई उसके बारे में, ओए पाकिस्तान तुम आ जाओ। पाकिस्तान टी ट्वेंटी में डेंजरस है, वनडे में हो सकता है वो इतने डेंजरस ना हो, टेस्ट क्रिकेट में हो सकता है वो इतने डेंजरस एज ऑफ टुडे ना हो, but T twenty is a lottery. उन्होंने आपके चार ऊपर से आउट कर दिए थे, आप तो मर गए थे उस दिन। सो, अब अगेन इंडिया पाकिस्तान का मैच अल्टीमेट एनालिसिस में शायद मैटर नहीं करेगा क्योंकि वो नूरा कुश्ती है ग्रुप के मैच, तो दोनों ने जाना ही जाना है, मोमेंटम तो मैटर करेगा ना। आप दुबई में पहला मैच खेलने गए थे, पहला मैच आपके आउट हुए, आपने अगले मैच में क्या किया? बातें तो हमने बहुत की, अगले मैच में आपने बैटिंग ऑर्डर ही बदल दिया। You panicked so much कि आपने बैटिंग ऑर्डर बदल दिया। स्ट्राइक रेट, हम स्ट्राइक रेट बात करते हैं, ऐसा नहीं है, स्ट्राइक रेट भी कभी-कभी एक्चुअली ओवर एग्जैजरेटेड होती है। सर आप एक छोटा सा एग्जांपल ले लो, लोगों को बहुत बुरा लगना चाहिए और लगे, कर लो जिसको जिसने गाली देनी है दे दो यार, ट्रोल कर लो। अब वर्ल्ड कप फाइनल उठा लो 2019 का, ये तेईस का, आप टॉप टीम हो, आपने क्या क्रिकेट खेली है, आपने क्या बैटिंगें की है, क्या आपने बॉलिंगें की है। अचानक से क्या होता है, आपके 10 में 80 रन भी हैं, एक आउट हुआ, एक के साथ दूसरा आउट हो गया, अगले 20 ओवर आपका चौका नहीं है। अब आप मुझे बता दीजिए, क्या एक और मैच मिलना था? अगले दिन एक और 50 ओवर तो नहीं मिलने थे ना, जो मिलना था वही मिलना था। मुझे याद है 2007 वर्ल्ड टी ट्वेंटी, और मैं आपको अनिल गवाह हैं, 2007 world T twenty final India versus Pakistan, आज तक के स्टूडियो में पाकिस्तान ढह गया था, पाकिस्तान खत्म हो गया था, बर्बाद हो गया था। एक स्टेज पे आप उनकी बैटिंग उठाएं, they were nowhere in the picture. Kapil Dev बैठे हुए थे हमारे साथ, तजुर्बा है ना, और हम लोग ओवर कॉन्फिडेंट, जीत गया इंडिया वर्ल्ड टी ट्वेंटी जीत गया, ऐसे बैठे हुए थे, 4 ओवर शायद रह गए थे, कहते अब मैच बदलेगा। मैंने कहा अब कहां बदलेगा पाजी, खत्म हो गया। कहते ना, मैच अब बना है। He said इस टीम को ना अब ये एहसास हो जाएगा कि हम खत्म हो गए हैं, अब वो उस दबाव से निकल के आएंगे कि हमें बनाना है, अब वो खुल के आएंगे, वो बिल्कुल ऐसे आएंगे। और वही हुआ, ठा ठा ठा, पता चला जी आप तो मैच हारने वाले लग रहे थे एक स्टेज पे। सो इंडिया वो नहीं करता। जब हम कुएं में गिरते हैं तो हम हाथ पैर नहीं मारते हैं, हम ना आराम से रस्सी को पकड़ के बस खड़े हो जाते हैं कि रस्सी क्या ऑटोमेटिकली तो खुद ही ऊपर चली जाएगी, नहीं जाएगी रस्सी ऊपर। आप रस्सी को कितनी देर पकड़ लोगे, आप डूबोगे डूबोगे, आपको उस रस्सी को ऊपर चढ़ के आना है। You have to do something extraordinary out of the blue, और उसी चीज का नाम है आईसीसी टूर्नामेंट।